हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने S.P Pharma Gyan चैनल में। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं vitamin a ke fayde के बारे में कि vitamin a ke fayde क्या-क्या होते हैं और ये कहाँ से प्राप्त होते हैं, source and requirement for per day, हमें कितनी ज़रूरत होती है रोज़ इसे लेने के लिए, और इसके डिफेंसेसी कमियाँ क्या होती हैं और रोल एंड फंक्शंस क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले हमारे सोर्स ये कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं। सबसे पहले liver, fish liver and egg से मिल जाते हैं, मीट वगैरह से। एंड वेजिटेबल में आपका है कैरेट हो गया, रेडिश हो गई आपका, और पपाया हो गया, कोरिएंडर हो गया, फ्रूट्स हो गए। इन सभी में vitamin a की कमियां पूरी हो जाती हैं इसे खाने से। और इसकी रिक्वायरमेंट की बात करें पर डे की, तो एडल्ट में एक 750 यूजी चाहिए होता है और चिल्ड्रन में 250 से 600 यूजी चाहिए। का डिफेंसी क्या होती है, इसके जो होने वाले रोग होते हैं वो कौन से होते हैं दोस्तों। इससे क्या, इसकी कमी की वजह से ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, जो रात के समय होते ही दिखाई नहीं देता है, ठीक है। और, और दूसरा ये होता है साइरोसिस, ये vitamin a की कमी की वजह से होते हैं। एंड स्पोर्ट्स साइरोफेलेथेलेमिया भी होता है। और, और इसके रोल और फंक्शंस, इसके फ़ायदे के बारे में जानेंगे। इसके फ़ा-, से फ़ायदा क्या-क्या होता है। जैसे कि पहला है आपका टू मेंटेन विजुअल एक्टिविटी। यह कैप्सूल या वेजिटेबल सब्जी जितने भी हैं सोर्स, ये सब खाने से हमारे विजुअल एक्टिविटी बढ़ती है, आँखों की रोशनी के लिए बहुत ही लाभदायक होती है, जिससे बढ़ता है। Normal function and epithelial tissue and glands, यह सहायक होते हैं नॉर्मली हमारे एपिथेलियल टिश्यू, शरीर के जो टिश्यू है और ग्लैंड्स में। तीसरा है आपका support normal growth of skeletons, ये सपोर्ट सहायक होते हैं हमारे नॉर्मली ग्रोथ और हड्डियों को बढ़ाने में। चौथा है आपका एंटी इन्फेक्टिव एक्शन, ये बाहरी रोगाणु को रोकते हैं। एंटी इन्फेक्टिव जो बैक्टीरिया होते हैं उन्हें शरीर से बचाव के लिए भी काम करते हैं vitamins A. तो दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें।